स्टार्ट करने के लिए हम स्टार्ट कर रहे हैं एक प्ले लिस्ट में आपको सभी चीज़े मिल जाएंगी और जो शेडूल है वो आपको टेलिग्राम में मिल जाएगा जाएगा प्लेंगे सब्सक्राइग था खेएगा तेलीग्राम भी आपको टेलिग्राम पर मिल जाएगाएगा अधिनिक जन्तामतिक आप जीवन के सब्सक्राइगे जहाँ भी हम अपने आपको प्रेजंट करेंगे हमें सबसे पहले मुख्षी कभी व्यक्षि का ही जरुएवेद्टी अगर हम बच्चों के सामने पितों इत्य जेर्जे का का है जरूरी होती है और अनिबारी है सब्सक्राइव महत्तप एंध्य कहा है तो यह है सरल्टम माध्यम ही भाषा की सिक्षा को प्रारंब करने का नेक्स हम देखते हैं कि जो मौखी करते हैं इसमें अनुकरण अभ्यास इनके अफसर बहुत जादा मिलते हैं और मौखी भाषा के प्रयोग में कुशल व्यक्ति अपनी मानी के से जागुदू की तरह जगा देते हैं और अपने आपको लोग प्रिये बना सकते हैं जिसे कि हम नेताओं को देखे तो भी उनके जो भाषण है वो कुछ इस प्रकार होते हैं कि लोगों के जादू सचा जाता है तो मौखीग अभी व्यक्ति बहुत ही जरूरी है आवश्यक है मौखीग भाषा के द्वारा विच्चारों के आदान पादान की हम नई नई जानकारियां मिलती जाती है अशिक्षिक व्यक्ति बोलचाल के द्वारा ही अपना ग्ज्ञान वे अर्जित करते हैं और रोज प्रमुख्र भूमी का है वहीं हम देखते हैं कि मुखिग भाव प्रकाशन जो है वह वो शिक्षण उसमें शिक्षण की क्या उत्देश हैं तो इससे बच्चों का जो उचारणे वो शुद्ध और परिमार्जित हो जाता हैं, वहीं बच्चे जो हें शुद्ध उच्चारण, उचित स्वर, उचित गति के साथ भूलना सीखते हैं, साथ ही वो निसंकच होकर अपने विजार व्यक्त करपाते हैं, और छात्रों को व्य प्रभावत पादक मानी बोलना भी सीख जाते हैं नेक्स हम देखते हैं कि मोखिक अभिव्यक्ति की क्या क्या विशेषता है तो इसकी कुछ शेषता हैं जैसे स्वाबिक्ता पर शुद्धता बोद गम सर्व मानने भाषा हर जगव ऐसी ही बोली जाती है शिष्टता भी है इसमें शिष्टता का द्यान रखा जाता है मधूरता है और प्रवाह मैं ही इसमें एक प्रवाह होता है वही अवसार के इसमें हमारे शब्द भी चैन कर सकते हैं नेक्स शुताओं के अनुकुल भाषा जिस प्रकार के सुनने वाले उनकी इस तरके अनुशाराम भाषा का प्रयोग भी कर सकते हैं नेक्स तरह मोखिक अभिवेक्ति कोशल की सेक्शन कुछ वीदियां हैं सबसे पहले हैं वारता तो वारता लब करके मतलब आज बाते करते करते ही भी बच्चों को कई चीजे सिखाई जा सकती हैं उनके मानसी को और पूर्दी के सतर के अनुसार नेक्स तरस्वर वाचन तो बच्चों को जोर जोर से बूल कर पढ़ाया जाए उन्हें कहा जाए कि आप स्वर के साथ बू पूर्ण करवा है और इसे शुद्ध करा है नेक्स ने कहानी सुनना तो मोखिक भाव प्रकाशन विक्षित करनी के लिए एक सची विधी है वह एक कहानी विधी और वह कहानी सुनते ही और फिर उन्हें पसंद करते ही जिसे चोटे बच्चों को तो कहानी सुनना बहुत ही इस प्रकार हम पहले बंकों कहानी सुना कर बार में उन्होंने कितना समझा चित्रवर्णन Chitaron के द्वर्णा भी हम उन्हें वर्णन करवा सकते हुँ और इसे उन्हीं काविता सुनाना कहानी कतरा तो पर बार नि uplift in the सुन क हम कि बाद वीवात करुआ सकते हैं हुखर 그 ही करवा सकते हैं पार्थ का साधा बच्चों से बढ़ा सकते हैं भाशंट जीकिता करो सकते हैं महीं न stir कर सकते हैंसा तन्त्र आत्म roam तो विभिन्न घटना और रश्णों या उन्हें वक्तिका जो जानकारी है उसके अनुभाव बच्चों को सुनाने का अफ्जार दें और अध्यापक उनकी मोखीग भाव प्रकाशन से संबंदे शीक्षा की सावधानिया तो बच्चों की तुरूटियों को ठीक कराने के किया जाए और उन्हें कहा जाए कि उच्छी डॉक्टर की पनामर्शले महीं शिक्षक्स वयम बोलने का जिश्टांत प्रेश कर रहा है उसमें तेजी ना हो शिग्रता ना हो फोद ना हो इंची जो कभी ध्यान रखना है और बालक को किसी भी प्रकार का संकोश ना हो ऐसा उसे वामन बनाके देना है साथ ने बोलने में अनुपो करने वाले शात्रों को अधिक से अधिक बोलने वपढ़ने के अवसर देना चाहिए और धीरे-धीरे साहस वस्वालामबन का उनका विकास करना चाहिए कई भार बच्चा जो है वह मनोविग्यानी कारण से भी हख ल भाषा शेत्री प्रांतियव व्यक्रण दोशों से रहित हो और बोलते समय स्वारता और भावानुसारवानी के उतार चवार्वे में ध्यान देना चाहिए इस प्रकार से हमारा मोखी कोशन जो है वह यहां समापना होता है झाल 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 तरह बने रहे और जादा कंटेंज के लिए टीचिंग एग्जाम्स जिसे की वर्ग, तीम, सीटेट, एमपीटेट सभी से जुड़ी हुई आपको इंफोर्मेशन इस पर मिलती रहेगी सो स्टे कनेक्टेट, स्टे सब्सक्राइब